सिरी चंसेखर जी माने सभापती जी जैवीम मामहिम राष्टपर जी के अभीबासन पर धन्यवाद प्रस्था पर बोलने को आपने मुझे अवसर दिया इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ सभापती मौदे सर पर्थम मैं बहुजन समाज में जन्में सभी संतो गुर्व महान पुर्शों को नमन करता हूँ जिन मैं मातमा जोती बाफूले डॉक्टर बावा साब अमबेटकर मानेवर काशीराम साब को मैं याद भी करता हूँ आज के दिन पर साथ साथ नगीना की महान जन्ता और भीम आर्मी और हमारी पर्टी आजार समाज पर्टी काशीराम के साथियों का भी धन्यवाद करता हूँ इसके बाद अपने कुल गुरू जगद गुरू सद्गुर अविदाश जी महाराज को भी मैं नमन करता हूँ जिन्हों दुन्हों दुनिया को लगबग 600 साल पहले बेगंपुरा शेहर के रूप में दुनिया का सबसे महाल लोक्तांत्रिक दर्सन दिया अदेक्स मोदे माने सभापती जी 14 अगरत 1947 को ये देश अंग्रेजों के अधीन था 15 अगरत 1947 को हम लोग आजाद हुए 16 अगरत 1947 को देश आजादी में था लेकिन धन दर्ती राजपार्ट में बटवारा नहीं हुआ जो साधन संसाधन थे उनमें बटवारा सही रूप सना होने कारण एक बहुत बड़ी अबादी सुईधाव से वंचित और समान से वंचित रह गई उनको समान देने के लिए रंतिम वेक्ति तक सुईधाव पहुँचे इसके लिए लोकतंत्र की वेवस्ता हुई लेकिन आजादी के सतर साल बाद भी हम कहां खड़े हैं इस पर चिये चिंता का विश्य है मैं मानता हूँ कि समाजिक न्याय तभी होगा माने सभापती जी जब जाते जाते जनगनना पूरी होगी और जाते जनगनना कराए जाएगी और साथ साथ संख्या के अधार पर आरेक्षन जो है वंची दवर्गों का बढ़ाए जाएगा उसके साथ साथ जब राश्पती जी अभीबाशन पर बात रख रही थी तो उन्होंने सहरी और ग्रामिंट शेत्रों के विकास की बात कही और ये भी कहा कि दुनिया में सबसे उत्तम शेर हमारे याँ बने लेकिन मानने सभापती जी सतर परसेंट आबादी तो गाओं में निवास करती है जाओं के अबादी के बारे में भी सोचना होगा का उनका जीवन कैसे बदले मानने सभापती जी उस सेक्षनिक संथानों में बाउजन समाज की जो छात्र हैं उनके साथ कास्ट एक्टोसिटी हो रही है लेंतर उनकी हत्या हो रही है साथ-साथ जो सरकारी करमचारी हैं दफ्तरों में उनके साथ भी जो सेस्टी ओबीसी और मुस्लिम और अन्य धार्मिक लब संखे के उनके साथ भी मानने सभापती जी जातीकत और धार्मिक जो है सोचन किया जा रहा है इसलिए मेरी मांग भी यह है कि पुरानी पेंशन को भी अद्ध अधिवासी मुस्लिम और अन्य धार्मिक लब संके जो अत्यचार हुए है वो किससे छिपेवे नहीं है ये गलत है ये बंद होना चाहिए सभापती महोदे जी महामें राष्टपती जी के अभी बासन में निजी छेत्रों में स्सी एस्टी ओविसी को रिजर्वेशन देने कोई उलेख नहीं हुआ है जो कि आज चर्चा का विस है क्योंकि 98% प्राइवेट सेक्टर है 2% सरकारी सेक्टर है तो 98% प्राइवेट सेक्टर में भी हमारी इससदारी की बात होनी चाहिए माने सभापती जी आसा कारे करताओ आंगन बड़ी वर्करों भोजन माताओ के वे इस आर्थिक पैकेज नहीं दिया गया रोजगार की सेवाई नहीं है नोजवान प्लाइन करता है आई आई टी आई एम एम्स केंद्रे विद्धालियादी शिक्सा में और चिकिसा संक्थानों के अस्थापना होनी चे जो कि नहीं है और माने सभापती जी मानसून से तरा गया है मेरा छेतर बाड से बहुत परवावित है इसलिए मैं आपसे आगरे करूँगा कि वहां के लोगों को बाड संजाद दिलाई जाए माने सभापती जी चीन हमें आख दिखा रहा है और लगातार हमारी देश की सिमाओं में घुस्पेट कर रहा है इसलिए अगनिवीर य प्रदान मंत्रियों ने मिलकर जितना कर्ज लिया है उससे दुगना कर्ज हमारे वर्तमान के प्रदान मंत्री जी ने लिया है किसान अगर अपना कर्ज माप कराने के लिए जाता है तो लाटी जहनली पड़ती है जबकि सरकार ने धन्ना सेटों का पंद्रा लाग करोड सेस्टी के बच्चों पे बहुत बड़े पैमाने मुकदमे लगे थे वह हमारी लड़ाई सही थी यह सुप्रिम कोर्ट नहीं माना और बाद में सरकार नहीं माना वो मुकदमे तुनत वापिस होने चाहिए माने सभापती जी प्रेस जो है उस पे भी सिकंजा कसा जा रहा है ज सभापती जी पेपर लीग और प्रिक्साव के कैंसल होने से देश के नोजवाने का भष्ष से खत्रे में हैं नीट यूपी सिफाई भरती सभापती जी और नुट्या सिकसक भरती में आखसंट घोटाला हुआ है कोई पूछने वाला नहीं खून के आंसुर हो रहे हैं बच आप बोलिए एक मेंट और बोली है अदेक सभापती जी नारी सम्मान की बात करने वाली सरकार हमने मनीपूर देखा सर हमने पहलवान बेटियों का हरसर देखा सर और हमने सर हातरस की बेटी का हरसर देखा सर और हातरस के परिवार को जो वादा किया था सरकार ने वो भी पूर सब्सक्राइब कर रहा है नोट बंदी पर छोटे मजलों दोग की जो कमर टूटी वह भी हमने देखी है सभापती जी सेक्षिनिक संस्थानों में चिकिस्था संस्थानों में OVC ST के योगड़ा ब्यारती को सब्सक्राइब करके जिस तरह निकाला जा रहा है यह भी हम देख रहे हैं सभापती जी साथ साथ मेरा यह कहना है सर यह सबका इशू है कि प्राइवेट करमचारी सर और सरकारी भी कई जगापे आठ से ज्यादा घंटों से काम करते हैं और उनको जब सर उचित वेतन भी नही विज़े सर पुलिस सब जाएंगा है सर लेकिन सवाल यह सर बहुत किसी नहीं बात हैं आठ घंटे की द्यूटी और वेतन विसंक्तर बोटर स्कीम से उनको जो बाहर किया जाए मादें सभापती जी एक मिनट चाहिए सभापती जी राश्ट पती जी ने धरम के बारें बात काता हूं कि जितना देश दूथ्रों का ऐसार इतना हमारा भी है हम मरने के लिए पैदा नहीं हुए जू चाहता हमारी हथ्या कर देता है मुचे रखने पे घोडी पे बैठने पे मटकी चुने पे हमारी हथ्या हो रहे क्या बदला है सर सतर साल बाद भी दलिद पिछडे पर इंसा निरुपरिये सर मेरा आपसे संद्रक्षन के साथ ये आगरे है कि इन घटनाओं को रोका जाए और देश किसी की बपोती नहीं है देश सविधान से चलता है सर और सविधान से चलेगा सविधान चेटकानी परदाजनी की जाएक सर धन्यवाद